हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं BoldSky. इन दिनों Diabetes पूरी तरह से lifestyle बीमारी बन गई है। इसके तीन प्रकार होते हैं, टाइप वन, टाइप टू और जेस्टेशनल। टाइप वन Diabetes में पैंक्रियाज इंसुलिन नहीं बना पाता, जिससे शरीर में ग्लूकोज की कमी होने से ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है। ये आमतौर पर जेनेटिक होता है, लेकिन अन्य कारणों से भी ये बीमारी हो सकती है। टाइप टू और जेस्टेशनल Diabetes में शरीर पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन का निर्माण नहीं कर पाने के साथ इसका यूज भी नहीं कर पाता। वहीं प्रेगनेंसी के दौरान हार्मोन में बदलाव से जेस्टेशनल Diabetes की आशंका बनी रहती है, लेकिन ये प्रसव के बाद ठीक भी हो जाती है। ये तो Diabetes के टाइप हो गए, लेकिन Diabetes को लेकर आम लोगों के मन में कई तरह के भ्रम हैं। तो चलिए आज हम Diabetes से जुड़े कुछ भ्रम और उनके तथ्यों के बारे में जानते हैं। पहला जो भ्रम है वो ये है कि Diabetes के लक्षण नहीं दिखना यानी कि व्यक्ति फिट है, लेकिन हकीकत ये है कि एक चौथाई लोगों को पता ही नहीं होता कि उन्हें Diabetes है। कई बार लोग दस साल तक भी प्री डायबिटिक स्टेज पर होते हैं, जिसमें ब्लड ग्लूकोज का लेवल बॉर्डर लाइन पर होता है। ये सिचुएशन सेहत के लिए बेहद हानिकारक होती है। इस दौरान कोई लक्षण नहीं दिखते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर नुकसान होते रहता है। ऐसे में लोगों को चाहिए कि वो समय-समय पर अपना ब्लड शुगर जांच करवाते रहें। दूसरा भ्रम जो अमूमन हर लोगों के मन में है वो ये कि ज़्यादा शुगर का इस्तेमाल ही Diabetes का कारण होता है, जबकि सच्चाई ये है कि ज़्यादा शुगर सिर्फ Diabetes ही नहीं बल्कि सभी के लिए हानिकारक होती है। Diabetes जेनेटिक, खराब जीवन शैली और पर्यावरण संबंधी कई कारणों से होती है, जो कि मधुमेह का अप्रत्यक्ष कारण है। तीसरा भ्रम ये है कि पतले दुबले यानी कि स्लिम लोगों में Diabetes रोग की आशंका कम होती है। ये माना गया है कि अधिक वजन Diabetes का कारण है, लेकिन दुबले लोगों को भी इस रोग की आशंका रहती है। खराब जीवन शैली और खान-पान और पैंक्रियाज के ठीक से काम ना कर पाने से ये रोग किसी को भी हो सकता है, इसलिए सभी को सतर्क रहने की ज़रूरत है। अमूमन लोगों का मानना होता है कि कड़वी चीज़ों से ब्लड शुगर का लेवल कंट्रोल में रहता है, जबकि ऐसा नहीं है। कार्बोहाइड्रेट से भरी चीज़ें ग्लूकोज की मात्रा को प्रभावित करती हैं, जो कि Diabetes के लेवल को बढ़ाती हैं। ऐसे में नीम, करेला जैसी कड़वी चीज़ों में भी कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है, जो कि ब्लड शुगर के लेवल को बिगाड़ सकती है। तो कड़वी चीज़ नहीं बल्कि कार्बोहाइड्रेट से भरी चीज़ें ब्लड शुगर के लेवल को बिगाड़ती हैं। एक मिथ ये भी है कि Diabetes के रोगी को फल नहीं खाने चाहिए, जबकि फाइबर और फ्रुक्टोज शुगर के कारण फलों को दिन में और सीमित मात्रा में खाया जा सकता है। फलों में फाइबर तत्व होने से फ्रुक्टोज बहुत धीरे से ब्लड में रिलीज होता है। ऐसे में हमारा शरीर बिना इंसुलिन के फ्रुक्टोज को आसानी से इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन हाँ, केला, चीकू, आम, अंगूर, गन्ना और शरीफा जैसे फल जिनमें फाइबर की कमी होती है, ऐसे फलों को Diabetes के मरीजों को नहीं खाना चाहिए। तो ये थे Diabetes से जुड़े कुछ मिथ और उनके रियलिटी। उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहिए BoldSky और हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।